विषय है वो है Political Science. इससे मैं लाया हूँ आपके सामने, जिसमें से सौ क्वेश्चंस हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए जो है आपको चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से एक सही को चुनना है। तो लेकिन देखिए, इसमें सौ में से आपको पचास प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जो भी आपको सुटेबल बजाय, जिसमें आप सक्षम हो, जिसका हंड्रेड परसेंट जानकारी हो, उसका आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं। फटाफट कोशिश करेंगे हम लोग कि जितना जल्दी हो सके मैं आ, आपको जल्द से जल्द क्वेश्चन का आंसर बताता चलूं। तो देखिए, इसमें क्या होगा कि मैं क्वेश्चन से पढ़ूँगा और उसके आंसर से दूंगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जितने भी हमारे अभी Sent-up के एग्ज़ाम हो रहे हैं, सारे का सारा कोशिश करूँगा मैं सारा का क्वेश्चन से डाल दूँ। तो चलिए समय को ना गवाते हुए मैं स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन है, कहता है किसने कहा कि राजनीतिक शास्त्र राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन करता है? ये कहा था किसने? अरस्तु ने कहा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन आधुनिक राजनीतिक शास्त्री हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने कहा कि राजनीतिक दर्शन का जन्म राजनीतिक शास्त्र के बहुत पहले हुआ, क्योंकि राजनीतिक दर्शन की मूल बातों पर राजनीतिक शास्त्र आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा गार्नर। गार्नर के द्वारा बताया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंतर्गत चार नंबर में है हमारा कि किसने कहा कि इतिहास बीती हुई राजनीति और राजनीति वर्तमान इतिहास है? ये कहा था किसने? फ्रीमैन ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि इतिहास के बिना राजनीति शास्त्र जड़ विहीन है और राजनीति शास्त्र के बिना इतिहास का कोई फल नहीं है? ये भी किसने कहा था? तो फ्रीमैन के द्वारा कहा गया था। इस बार इस जो है बहुत काफ़ी पूछा गया है वक्तव्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन थे? इसका आंसर होगा कौटिल्य। राज्य के आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं? तो इसके राष्ट्र राज्य के आवश्यक तत्व है हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, भूभाग, जनसंख्या, सरकार और संप्रभुता। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है हमारा आठ, जिसमें कहा गया किसने कहा राजनीति शास्त्र का आरंभ और अंत राज्य से होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गार्नर। इसके बाद नाइन नंबर में कहता है लेवियाथन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये हॉब्स के द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, रूसो के अनुसार संप्रभुता का निवास कहाँ है? तो ये सामान्य इच्छा पे निवास करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर में क्या कह रहा है? तो आधुनिक युग में संप्रभुता के प्रवर्तक कौन है? तो इसके प्रवर्तक के रूप में अगर हम लोग देखते हैं तो इसके प्रवर्तक होंगे बोंदा। निम्नलिखित विचारकों में से किस विचारक ने राजा को निरंकुश संप्रभु बताया? तो हॉब्स ने बताया था। नेक्स्ट है, आइंस्टीन के अनुसार संप्रभु के आदेशों का पालन करते हैं तो कौन करते हैं? इसका आंसर हो जाएगा कानून के कारण। राजनीतिक संप्रभुता का अर्थ क्या होता है? तो राजनीतिक संप्रभुता का अर्थ होता है जनता की संप्रभुता। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, लोकतंत्र राष्ट्र में संप्रभु का निवास निम्नलिखित में से कहाँ होता है? तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा जनता। निम्नलिखित में कौन संप्रभु का गुण नहीं है? तो इसमें से हो जाएगा कौन सा गुण नहीं है, तो इसमें से इनमें से कोई नहीं होगा, सॉरी इसमें से सभी होंगे, सभी, कोई गुण नहीं है इसमें से। नेक्स्ट, रूसो ने जन संप्रभुता के सिद्धांत को अपनी किस पुस्तक में प्रतिपादित किया था? इन्होंने प्रतिपादित किया था सोशल कॉन्ट्रैक्ट पे। नेक्स्ट है क्योटो प्रोटोकॉल कब हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ संतानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं अठारह की ओर, सॉरी उन्नीस, उन्नीस नंबर में क्या बोल रहा है, कहता है यह किसकी उक्ति है, कानून संप्रभु की आज्ञा है। तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का नारा किस का, किस क्रांति में बुलंद किया गया था? तो फ्रांस की राज्य क्रांति में। न्याय शब्द की उत्पत्ति निम्नलिखित लैटिन भाषा के किस शब्द में हुई थी? तो ये आंसर हो जाएगा जस। परंपरागत उदारवाद के प्रवक्ता निम्न में से कौन नहीं है? तो देखिए इसमें से हो जाएगा हमारा जॉन लॉस्की। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा तेईस नंबर में देखते हैं हम लोग का तेईस का आंसर क्या है कि नागरिक अधिकारों का उपयोग कौन करते हैं? तो केवल नागरिक करते हैं। अधिकारों का संरक्षक और लागू करने वाली संस्था कौन सी है? तो इसमें से हम लोग कह सकते हैं कि इसका कौन हो जाएगा, राज्य सरकार, समाज, विधानमंडल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा राज्य। पच्चीस नंबर में हम लोग देखते हैं किसने कहा मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन वह स्वतंत्र बंधनों में रहता है? तो राइट आंसर हो जाएगा रूसो। भारत की संख्या सॉरी शासन व्यवस्था कैसी है? तो भारत की शासन व्यवस्था हम लोग जानते हैं कि इसमें से सभी हो जाएगी। छब्बीस के बाद देखते हैं हम लोग सत्ताईस नंबर का आंसर क्या है। सत्ताईस का आता है संविधान सभा की रचना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड वेवल थे। किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को किया गया था। छब्बीस जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि अब हमारे संविधान में निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकार शामिल नहीं है? तो इसमें से हो जाएगा संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। इकतीस नंबर में राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में कौन सी मत पद्धति अपनाई जाती है? तो एकल संक्रमण मत पद्धति निभाई जाती है। किसने क्रिया, क्रियात्मक प्रतिनिधित्व का समर्थन किया? तो ये हो जाएगा जे एस मिल। भारतीय संसद में कौन शामिल किए जाते हैं? तो इसमें से क्या हो जाएगा, सभी हो जाएंगे ये। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो ये किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं उसको देख लेते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या बोलता है नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा है, निम्नलिखित में कौन अपने विवेकानुसार कार्य कर सकता है जहां वह आवश्यक समझे? तो ये क्या हो जाएगा? मुख्यमंत्री। नेक्स्ट है, राज्य का मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ये होता है राज्यसभा के प्रति। भारत में द्विसदनात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किसके द्वारा लागू की गई थी? तो उन्नीस सौ उनचास का भारतीय संविधान। नेक्स्ट है, किस राज्य की विधानसभा को कौन निलंबित कर सकता है? तो राज्यसभा, सॉरी राज्यपाल। नेक्स्ट अड़तीस के बाद हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर है हमारा, किस राज्य में, एक सेकेंड, किस राज्य में विधान परिषद को बनाने या तोड़ने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो ये है राज्यसभा को। चालीस नंबर में देखते हैं, भारत की संघीय व्यवस्था लचीली है क्योंकि यहाँ पे केंद्र और राज्यों के बीच सहयोगी संस्थाएं काम करती है। आपातकाल में एक एकात्मक हो सकती है, सरल संविधान संशोधन विधि है, सबल केंद्र है। यहाँ पर जाएगा सरल संविधान संशोधन विधि के कारण होती है। इकतालीस नंबर में हम लोग देखते हैं, लोकतंत्र विकेंद्रीकरण का विचार किसकी परिकल्पना पर आधारित है? तो ये जवाहरलाल नेहरू का पूर्ण स्वराज पर आधारित है। कौन सी व्यवस्था संविधान को सजीव दस्तावेज के रूप में रख सकती है? तो वो है हमारा लोकतंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है 43 भारतीय संविधान का आधारभूत दर्शन है। तो आधारभूत दर्शन इसमें से कौन है, इसको देख लेते हैं। तो इसका हो जाएगा उदारवाद। हमारे संविधान के आधारभूत दर्शन में किस सिद्धांत को स्थान दिया गया है? तो इसमें स्थान दिया गया है वैज्ञानिक समाजवाद को। अंबेडकर ने किस आदर्श की सिद्धि पर विशेष जोर दिया था? तो इन्होंने जोर दिया था धर्मनिरपेक्ष पे। किसके विचार में न्याय का अर्थ श्रम विभाजन व कार्यों का विशेषीकरण है? तो इसमें से हमारा आंसर हो जाएगा, इसमें आप लोग आंसर को आप खोज लीजिएगा, देखिएगा। इसमें से मैं बताना चाहता हूँ कि इसका उम्मीद करता हूँ कि बार्कर जो है इसके आंसर होंगे बार्कर्स। फिर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में इसको कमेंट कर सकते हैं 46 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। क्या बताता है कि कौन सी कड़ी स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व के मूल्यों को जोड़ती है? तो ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर सी, न्याय। अधिकारों की व्यवस्था को निम्नलिखित में से कौन प्रभावी रूप से बनाए रखता है? तो याद आंसर हो जाएगा राज्य का कानून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकों को मताधिकार निम्नलिखित में से कौन प्रदान करता है? तो आंसर हो जाएगा हमारा राज्य। राज्य किसे नागरिकता से वंचित कर सकता है? तो देशद्रोही को वंचित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कहता है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का सचिवालय कौन है? तो इनमें से कोई नहीं। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को इसका गठन हुआ था। यूरोपीय संघ का गठन किया गया था किसके लिए? तो आर्थिक एकीकरण के लिए। सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो काठमांडू में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। पचपन नंबर में कहता है, निम्नलिखित में से कौन देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो आंसर हो जाएगा थाईलैंड। भारत के प्रधानमंत्री नियुक्त होते हैं। इसके बाद कहता है, इक्कीसवीं सदी में दक्षिण एशिया के किस देश में राजतंत्र का अंत हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका भूटान। अमेरिका के किस राष्ट्रपति को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो बराक ओबामा को दिया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 59 क्वेश्चन क्या कहता है। 59 क्वेश्चन में है, भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? तो राधा कृष्णन थे। भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। इस समय भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था स्थित है? तो यहाँ पे हमारा बहुदलीय व्यवस्था स्थित है। उन्नीस सौ इकहत्तर में बने महान महागठबंधन का ध्येय क्या था? तो देखिए, महागठबंधन जो बनाया गया था यहाँ पे इंदिरा गांधी के विरुद्ध में था। एक एक साइड इंदिरा गांधी थे और जो इसके बाद जितने भी वरिष्ठ नेतागण थे कांग्रेस के वो थे, तो उन्होंने कहा था इंदिरा हटाओ का नारा दिया था उन लोगों ने मिलके। नेक्स्ट है हमारा तिरसठ नंबर में देखते हैं किसे वामपंथी पार्टियों की कोटि में रखा जा सकता है? तो इसमें हो गया भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को। नेक्स्ट है 2003 के बानवे संशोधन के द्वारा संविधान के आठवीं सूची में कौन सी भाषा जोड़ी गई है? तो इसमें से कौन सी भाषा जोड़ी गई थी? तो बोडो भाषा जोड़ी गई थी। कहता है 1975 में किस आधार पर आपातकाल की घोषणा की गई थी? तो आंतरिक गड़बड़ी के कारण जो है क्या की गई थी? घोषणा की गई थी। किसने संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया था? तो जयप्रकाश नारायण ने आह्वान किया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, पंजाब में सैनिक कार्रवाई उन्नीस सौ चौरासी में किसकी हत्या का कारण बनी थी? ये था इंदिरा गांधी। 1966 का ताशकंद समझौता किन देशों के बीच हुई थी? भारत पाकिस्तान के बीच में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2009 का जलवायु सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो स्टॉकहोम में हुआ था। सुरक्षा परिषद के कितने सदस्यों को निषेधाधिकार प्राप्त है, यानी कि वीटो पावर प्राप्त है? ये है पाँच को। सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध है किससे संबंध है? तो चिपको आंदोलन से संबंध है। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग देख देख लेते हैं। उन्नीस सौ पचपन का बांडुंग सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये इंडोनेशिया में हुआ था। भारत के लौह पुरुष के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाने जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य का निर्माण भाषा के आधार पर नहीं हुआ? तो ये उत्तराखंड हो जाएगा। शीत युद्ध के दौरान जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो ये हुआ था जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आता है, सूचना का अधिकार कानून किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये 2005 में लागू हुआ था। 77 का कहता है, बांग्लादेश किस वर्ष अस्तित्व में आया था? ये अस्तित्व आए थे उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था।
नेक्स्ट है हमारा 79, 1885 में किस राजनीतिक दल की स्थापना हुई थी? ये तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, भारत में नई आर्थिक नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू की गई थी। बोडोलैंड स्वायत्तशासी परिषद किस राज्य में स्थित है? तो असम में स्थित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, परमाणु अप्रसारण संधि पर किस राष्ट्र ने हस्ताक्षर नहीं किए थे? तो भारत ने नहीं किए थे। यूएसए के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला कब किया गया था? तो 11 सितंबर 2001 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं 84 में, 84 कहता है भारत में अब कितने राज्य हैं? तो 28 राज्य हैं। किस वर्ष में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना 1945 ईस्वी में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। सिंधु जल संधि भारत और निम्न में से किस देश के बीच हुई थी? तो पाकिस्तान के बीच में हुई थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? तो ये उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में बनाई गई थी। नेक्स्ट है, वैश्वीकरण किस विचारधारा पर आधारित है? तो ये साम्यवादी पर आधारित है। नेक्स्ट है, सतहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल कितने वर्ष का है? ये पाँच वर्ष का है। नेक्स्ट है, बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तरों पर करने का सुझाव दिया गया था? तो ये था त्रिस्तरीय पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। 92 कहता है राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो न्यूनतम आयु जो है राज्यसभा की सदस्यता के लिए आपको 30 वर्ष होनी चाहिए। बाबरी मस्जिद का विध्वंस कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत संप्रभुता संपन्न राज्य है क्योंकि वह किसी विदेशी सत्ता के वश में नहीं है, वह अपनी इच्छा से किसी अंतर्राष्ट्रीय संगठन के सदस्यता से ले सकता है या उसे त्याग सकता है, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पंचानवे, भारतीय संविधान सभा में देसी रियासतों को कुल कितने स्थान दिए गए थे? देखिए इसमें से कंफ्यूजन है, 89 था, लेकिन यहाँ पे इस 89 के आसपास को हम लोग लेके जाते हैं अप्रोक्स में, तो ये हो जाएगा हमारा बी आंसर। संविधान ने किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया था? तो हिंदी भाषा को उन्होंने क्या किया था? राजभाषा का दर्जा दिया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है, चुनाव आयोग से संबंधित व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है? तो अनुच्छेद 324 में की गई थी। संघवाद का पुरातन दृष्टिकोण क्या है? तो यह है संघवाद का एकात्मक प्रतिमान। नेक्स्ट है, किसने कहा कि दोष होते हुए नौकरशाही एक अपरिहार्य आवश्यकता है? तो ये कहा गया था मैक्स वेबर के द्वारा। नेक्स्ट है, 1975 में आपातकाल की घोषणा करने वाले राष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद साहब थे। तो ये हमारा आज का था टॉप हंड्रेड, जिसमें से Sent-Up Exam में पूछा गया था। धन्यवाद।